चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं एक नया वीडियो के साथ, जो कि है washing machine thik karne जा रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पे जो washing machine का जो प्रॉब्लम है, ये जो ढक्कन है ना, ये ढक्कन अभी ख़राब हो चुका है दोस्तों। देख लो आप लोग, ये जो ढक्कन है, ये ढक्कन यहाँ से तोड़ गए हैं, तो इसको अभी ठीक करना है। तो इसके लिए आप लोगों को दुकान में जाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप लोग घर पे ही इसको ठीक कर सकते हैं। तो इसको ठीक करने में आप लोगों को एक स्क्रू ड्राइवर चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। ज़ीरो रुपीज़ में आप लोग इसको ठीक कर सकते हो। ये नहीं घूमता है क्योंकि इसका जो ढक्कन है ना, वो ढक्कन टूट गया है अभी। तो इसको अभी हम ठीक करेंगे, तो कैसे ठीक करेंगे, तो यहाँ पे हम कर दिए हैं स्विच ऑन और आप लोगों को एक बार चेक करके दिखाते हैं कि यहाँ पे जो हमारा washing machine का वॉशिंग पॉइंट जो है ये कैसा है। यहाँ पे जब हमने स्विच को ओके कर दिया तो यहाँ पे ये घूमने लगा, ये तो ठीक है, लेकिन ये पोर्शन में अभी ख़राबी हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, पीछे का जो ढक्कन है जल्दी से जल्दी खोल लेते हैं, ज़्यादा देर नहीं करेंगे, इसलिए थोड़ा हमने फास्ट कर दिया है। फास्ट फॉरवर्ड करने से अभी जल्दी जल्दी हो जाएगा, तो देख लो, ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। washing machine का जो पीछे का नॉट जो है, जो स्क्रू है, उसको हमको खोलना पड़ेगा। सारा स्क्रू खोलने के बाद यहाँ पे जो ढक्कन है वो धीरे से आप लोगों को थोड़ा नीचे दबा करके खोलना पड़ेगा। तो पहले हम स्क्रू अभी खोल लेते हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्क्रू लगा हुआ है, तो सभी स्क्रू को हम एक एक करके खोल दिए हैं। तो यहाँ पे लास्ट जो स्क्रू है इसको हम खोल रहे हैं। तो चलो भाई लोग देख लो आप अच्छी तरह से, आप घर में ही इसको ठीक कर सकते हो, किसी मैकेनिक की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जो हमारा ढक्कन है, ये ढक्कन हमने खोल लिया धीरे से, और यहाँ पे सारा मैकेनिज्म है। तो यहाँ पे जो ये जो रस्सी है ना, इसको आप लोग थोड़ा नीचे दबा करके खोल लीजिए, ध्यान रहे इसको टूटे ना फटे ना। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट रस्सी है इसको भी आप लोगों को खोलना पड़ेगा। तो दोस्तों अच्छी तरह से देख लो, ये खोलने में ज़्यादा दिक्कत नहीं है, जल्दी से जल्दी खोल जाएगा, ज़्यादा परेशानी होने की कोई ज़रूरत नहीं। ये कोई आ, ऐसा नहीं है कि इसके लिए स्क्रू चाहिए, हाथ से ही आप लोग खोल सकते हैं, लेकिन ये दोनों रस्सी को आप लोगों को खोलना पड़ेगा क्योंकि ये पानी पंप करता है। जब ये ये लगा रहता है ना, जब ढक्कन बंद कर देते हो ना, तब ये पानी नीचे और यानी कि पानी जो रहता है ना, वो पानी बाहर तक निकल के देता है। तो ये दोनों रस्सी को खोल लेने के बाद आप लोगों को ऊपर का ढक्कन खोलना पड़ेगा। तो ध्यान रखिए, ये रस्सी खोलने के बाद ही आप लोग ऊपर का ढक्कन खोलिए। और ये कैसा एडजस्ट होता है ये देख लीजिए, ऐसे लगाता है। तो अभी हमने खोल लिया है और किसी भी चीज़ को लगाने की ज़रूरत नहीं, ये थोड़ा ऊपर करके देना पड़ेगा। तो ऊपर करके देने से ये ऊपर का जो ढक्कन है, ये ढक्कन आसानी से खोल जाएगा। तो आसानी से खोलने के बाद तो देख लीजिए आप लोग, ये आसानी से खोल गया। तो ज़्यादा दिक्कत वाली बात ही नहीं है, आप घर में ही इसको ठीक कर सकते हैं, किसी मैकेनिक को दिखाने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। तो अभी हम दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या है। तो यहाँ पे जो ढक्कन वाला पर्सन जो है, अभी ढक्कन वाला पोर्शन में हम जाएंगे तो आप लोग देख लीजिए, ये जो ढक्कन का जो वो क्या बोलता है, ये ढक्कन का जो वो है ना, वो टूट गया है। तो आप लोग देख लीजिए, ये ढक्कन का यहाँ पे एक एडजस्टेबल यहाँ पे कुछ लगा हुआ है, तो ये दोनों आप लोगों को आ, एक साथ करने से ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। एक साथ जब करोगे ना तब ऑटोमेटिक हो जाएगा, लेकिन इसको हम एक साथ नहीं करेंगे क्योंकि हम अभी इसको ठीक करने वाले हैं। कभी-कभी जब दूसरा प्रॉब्लम आ जाता है ना तब इसको एक साथ करके आप लोग एक रस्सी से भी बांध दो, किसी वायर से भी एक साथ कर दो तो ये काम करेगा, क्योंकि ये जो ऊपर आएगा ना तो ये लग जाता है। तो देख लीजिए आप लोग यहाँ पे जो अभी हम इसको ढक्कन को नीचे करेंगे ना तो वो ऊपर में आ जाता है। देखिए देखिए यानी कि प्लस माइनस जो है ना अभी वो लग जाता है और उसके बाद अंदर का जो आ, कपड़ा सुखाने वाला जो वो होता है ना वो घूम जाता है। तो इसको अभी टच करने की ज़रूरत नहीं, इसको हम कुछ भी नहीं करेंगे, हम सिर्फ देखेंगे कहाँ टूटा है। कहाँ टूटने से हमारा जो ढक्कन है वो ढक्कन ख़राब हो चुका है, तो इसको टच करने की ज़रूरत नहीं। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे जो ये पोर्शन है ये अभी हमारा टूट गया है। तो इसको टूटने से पहले अभी इसमें थोड़ा प्रेशर दिया होगा इसलिए ये टूट गया। तो इसको हम अभी ठीक करेंगे। तो इसको थोड़ा जल्दी जल्दी हम निकाल लेते हैं और निकाल करके अभी देखते हैं कि यहाँ पे हमको क्या करना है। तो ये हमारा जो पोर्शन है ये आप लोगों को कभी फेंकना नहीं है, इसको निकाल के मत फेंको, क्योंकि यही है जो हमारा रिपेयरिंग करने वाला चीज़ है। ये पोर्शन को आप लोग कहीं मत फेंको, ये रिपेयरिंग करने वाला चीज़ है, इसको घर में ही आप लोग रिपेयरिंग कर पाएंगे। ये देख लीजिए भाई लोग, ये एडजस्ट हो गया यहाँ पे, यानी कि यहाँ से टूटा है। तो यहाँ से टूटने से ही इसको हमको ठीक करने के लिए एक साइड का फेविक्विक, अभी फेविक्विक हम इधर से धीरे धीरे से लगाएंगे, सारी और हम फेविक्विक लगा देंगे। तो आप लोग भी घर में एक फेविक्विक रख लीजिए और इससे आप लोग बहुत काम आ सकता है। तो यहाँ पे हमने लगा दिया है फेविक्विक, सारी और हमने फेविक्विक लगा दिया है। सारे और फेविक्विक लगाने के बाद हमारा जो एक्स्ट्रा जो वो है ना, ये अभी हम एडजस्ट कर देंगे। एडजस्ट कर देने से जो हमारा फेविक्विक लगा हुआ था वो जॉइन हो जाएगा जल्दी जल्दी। तो जॉइन करने के लिए दोनों को एक साथ जो टूटा हुआ पर्सन है उसको भी हम एक साथ लगा देते हैं। अभी एडजस्ट करने से आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा कि दोनों ठीक तरह माने या, यानी कि अच्छी तरह से एडजस्ट हो जाए। इसमें गलती मत करिए दोस्तों, ये यूँ ही टूट गया था लेकिन जब आप एडजस्ट करेंगे ना ये ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा, इसलिए ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। आप लोग इसको घर में ही जल्दी से जल्दी ठीक कर पाएंगे। देख लीजिए ये एडजस्ट हो गया, अभी एडजस्ट हो गया। और इसको अभी आप लोग दो तीन घंटा ऐसे ही रख दीजिए, इसको टच मत कीजिए। जो washing machine है इसको आप लोग फिटिंग मत कीजिए, इसको दो तीन घंटा अभी लगेगा, यानी कि सुखाने के लिए, सुखाने के लिए दो तीन घंटा लगेगा और उसके बाद ये सूख जाएगा।
अभी हमने लगा दिया है फेविक्विक, और फिर भी फेविक्विक लगाने के बाद इसको हम दो तीन घंटा ऐसे ही रखने देंगे और दो तीन घंटे के बाद आप लोगों को दिखाएंगे कि ये ठीक हुआ है कि नहीं। इसमें ऊपर भी आप लोग फेविक्विक थोड़ा लगा दीजिए ताकि ये जो है अभी अच्छी तरह से एडजस्ट हो जाए, अभी अच्छी तरह से ये जॉइन हो जाए। तो जॉइन होने के लिए हमको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। फेविक्विक को हम किसी आ, अभी थोड़ा देर हमको तो वेट करना ही पड़ेगा, यानी कि जल्दी से जल्दी इसको ठीक करने के चक्कर में इसको जल्दी से जल्दी आप लोग फिटिंग मत करिए। दो तीन घंटा ऐसे ही रख दीजिए। उसके बाद जब फेविक्विक सूख जाएगा ना, तब आप लोग इसको फिटिंग कर दीजिए। अभी हम देखते हैं कि इसमें और कुछ खराबी है कि नहीं, और कोई भी खराबी नहीं, सिर्फ ढक्कन का मामला था, ढक्कन टूट गया था। ढक्कन को कैसे ठीक करता है हमने आप लोगों को सब कुछ दिखा दिया। और यहाँ पे आप लोग ये जो हमारा ढक्कन था वो ढक्कन को बंद ही रखिए, इसको कभी टच मत करिए। दो तीन घंटे के अंदर अंदर आप लोग टच मत करिए। सूखने के बाद आप लोग टच कर पाएंगे इसको। सूखने के बाद टच कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सूखने के बाद अगर टच करोगे ना तो वे काम करेगा। अभी थोड़ा हमको वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद ये जब सूख जाएगा तब हम आप लोगों को दिखाएंगे कि ये ठीक हुआ है कि नहीं। और यहाँ पे आप लोगों को और एक बात ध्यान रखना है, नीचे की ओर जितना भी आपने वायर देखा है वो वायर का जो प्लास्टिक पैकेजिंग है वो आप लोगों को टच नहीं करना चाहिए। नीचे का जो वायर है प्लास्टिक पैकेजिंग, यहाँ से जो वायर गया है ना, उसको आप लोग टच मत कीजिए और वहाँ पे कोई भी आप लोग उसको छेड़छाड़ मत कीजिए। ये कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ये अच्छी तरह से ठीक हो जाता है। तो हमने तो देख लिया है कि यहाँ पे सूखने में टाइम लगेगा, दो तीन घंटा हम रखने देंगे, थोड़ा वेट कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से सूख जाए, अच्छी तरह से जोन हो जाए। और यहाँ पे जो आप वायर देख रहे हैं ना, इसको आप टच मत कीजिए, इसको कोई करने की ज़रूरत नहीं है। दो तीन घंटा बाद अभी देख लीजिए, हमने इसको देख लिया है कि ये टाइट हो चुका है। अभी हमने स्विच ऑन कर दिया है। ये पोर्शन हम आप लोगों को दिखाते हैं, ये ठीक हुआ है। और यहाँ पे जो हमारा washing machine है ये हो गया है ठीक।